हातरस के सहपव थाना चेतर के गाउं नगला प्राण में अपने ही घर में बकसे में बंद मिली युवती की लाश पडोस के गाउं मंडाके से आई उसकी बहन के खोजने पर युवती की लाश मिली बकसे में बंद युवती की लाश मिलने से इलाके में हरकम मच गया सूशना पर पहुंची पुलिस ने शब को कब से मिले कर जाँच परताल में जुट गई है हातरस के थाना सहपव इलाके के नगला प्राण में एक बिद्वा महिला कमलेश पत्नी अतर सिंग अकेली अपने घर में रहती थी बताया जाता है कि लगवग डेड़ वर्स पूर्व उसके पत्नी अतर सिंग की मौत हो गई थी और वह घर में अकेली ही रहती थी कमलेश देवी को कई दिनों तक नहीं देखे जाने पर इस्थानी लोगों ने पड़ुस के ही गाउं में रहने वाली उसकी बहन विमलेश को सूचना दी आज विमलेश के गाउं पहुचने पर उसने घर मेरे बहन की खोजविन शुरू कर दी जब उसने घर में रखे में मिलने की सूचना पर इलाके में हरकम मच गया और लोगों की भीर मौके पर जमा हो गई वहीं इस सूचना पर पहुंची सहपव पुलिस के द्वारा शब को अपने कपजे में लेकर पोस्माटम के लिए भीज दिया है और मामले की जाच परताल में जुड़ गई है वहीं पुलिस हेत्रा दिकारी साधबाद के द्वारा बताया गया कि मिर्तका महिला का अपने वतीजे से संपत्ति का विवाद चल रहा था और उसकी भूमिका भी संदिक्द नजर आई है मामले की तेहरीर प्राप्त कर अभियोग पंजिगत कर लिया गया है और चार्ट परताल की दूजिए गया है आई कि देखी था पांगा था दा लुदक्स के जो आए हमने अपने देखा था नहीं कोई निहीं दखर में अपने तो अपने आपाँ सब्कों कोई नहीं नहीं ह theo वही क्यों हूं पती नहीं इसके पती को वतंगे इनके जड़ साथ आप को लेता था इनके साथ आज दनां पाँचाट रिक्ष को समय साड़ी ग्यारे वजे सूचना प्राप्त होई कि थाना सेफव के गाउ नगला प्राण में एक ब्रद बैला कमलेश देवी पतनी स्वर्गी अतर सिंग उम्र करीब 65 बर्ष का सब उसके घर में पड़ा हुआ है इस सूचना पर ततकाल मैं छेता दिगारी साधावाद एवं ऐसे चो सहप हूँ मैं पुलिस वल के घटना स्थल पर पहुँचे एवं घटना स्थल का निच्षक किया सब के पंचायत नावा की कारवाई कर सब को पोष्ट मार्टम हेद भिजवाया गया जानकारी करने पर पता चला कि महिला का उसके पत्के बतीजे से संपत्य का बिवाद चला था जिसकी भून का संदिक्द है गटना स्थल पर फोरेंसिक टीम एवं डोग इस्वार्ट टीम द्वारा पहुँच कर भी निच्षड किया गया प्राप तेरीर के हमसार सुसंगत धाराओं में अव्योग पंजी कितकर आवश्यक बैधानिक कारवाई की जा रही है